नवाश्टार पस्चिम मंगाल गराजपाल सीवी आनन बोश जी मुख्यमंत्री आदने मम्ता जी केंद्रिय मंत्रिमंडल के मेरे सहयोगी अस्वीनि वैश्णव जी सुभाज सरकार जी निशित प्रामानिक जी जोन बारला जी नेता विपक्ष सुवेंदु अधिकारी जी शांसत प्रसुन जी मंद्पर विराजमान अन्य साथी देवी और सज्जनो आज मुझे आप सब के बीच रूबरू आना था लेकिन मेरे नीची कारणों के कारण मैं आप सब के बीच नहीं आ पाया हूं इसके लिए मैं आपकी बंगाल की छमा चाहता हूं बंगाल की पुन्य धर्ती को कोलकाता की एक्तिहासिक धर्ती को आज मेरे लिए नमन करने का आउसर है बंगाल के कणकण में आधादी के अंदलोन का इतिहास समाहित हैं जिस धर्ती से बंदे मात्रम का जैगोश हुआ वहाँ अभी बंदे भारत ट्रेन को हरी जंडी दिखाई गई आज 30 दिसंबर की तारिक का भी इतिहास में अपना बहुत महत्व है 30 दिसंबर 1943 1943 उद्दिल ही नेताजी सुभास ने अंदमान में तिरंगा फैरा कर भारत की आजहादी का बिगुल्फ हुका था इस गटना के 75 वर्ष होने पर साल 2018 में मैं अंदमान गया था नेताजी के नाम पर एक वीप का नामकरण भी किया था और अब इस समय बेश आजहादी के 75 वर्ष का पर्म मना रहा है अम्रित महुत्सों मना रहा है इसी अम्रित महुत्सों में देश ने 475 वंदे भारत ट्रेन शुरू करने का संकल्प लिया था आज इसी में से एक हावडा न्यू जल्पाई गुडी वंदे भारत ट्रेन यहां कोलकता से शुरू हुई है आज ही रेलवे और मेट्रो की कनेक्टिविटी से जुड़े अन्य प्रोजेक्स का भी लोकारपन और सिलान्याथ हुआ है करीब पाँच हजार करोड रूपी की लागत से जोका बीबीडी बाग मेट्रो प्रोजेक्स काम हो रहा है इसमें से जोका तरालता मेट्रो रूट बनकर तयार हो गया है इससे शहर के लोगों की इज ओफ लिविंग और बढ़ेगी साथियों कुछ देर बाद ही मुझे गंगा जी की स्वच्चता और पीने के पानी से जुड़ी अनेक परियोजनाए पस्चिम मंगाल को सौपने का आउसर मिलेगा नमामी गंगे मिशन के तहट पस्चिम मंगाल में सिवरेट के 25 से जादा प्रोजेक्ष को मंजुरी दी गई है इन में से 11 प्रोजेक्ट पहले ही पूरे हो चुके हैं और 7 प्रोजेक्ट आज पूरे हो रहे हैं आज देड़ हजार करोड की लागत से पांच नई परियोजनाओं पर काम भी शुरू हो रहा है इसमें जो प्रमूख है वो है आदी गंगा नदी का पनरुदार मुझे बताया गया है कि अभी आदी गंगा नदी की स्थिती दुर्भाग्य से बहुत खराब है इसमें जो कुडा कचरा गिरता है सीवर का गंदा पानी गिरता है उसकी सभाई के लिए 600 करोड रुपिय से अधिक का आधुनिक इंफ्रासेक्टर तैयार किया जा रहा है हम लोग अक्सर व्यक्ति के जीवन में प्रिवेंटिव हेल्ट केर की बात तों करते रहते हैं और हम कहते हैं कि दिन चरिया वो होनी चाहिए कि बिमारी की नौबती ना आए ठीक इसी तरह नदी की गंदगी को साप करने के साथ ही केंद्र सरकार प्रिवेंशर पर भी बहुत जोड दे रही है और इस प्रिवेंशन का सबसे बड़ा और आधूनिक तरीका है जादा से जादा आधूनिक सीवेज ट्रिट्मेंट प्लांट आने वाले दस-पंदरा साल बात की जरुरतों को ध्यान बर रखते हुए देश में आधूनिक सीवेज ट्रिट्मेंट प्लांट लगवाये जा रहे हैं आधूनिक के अमरित काल में हमें फॉर्वर्ड लुकिंग सोच और एप्रोच के साथ देश को आगे ले जाना है साथियों इस 21 सदी में भारत के तेज़ विकास के लिए भारतिय रेल्वे का भी तेज विकास भारतिय रेल्वे में तेज सुधार इस सारी बातें बहुत जरूरी है इसलिए आज केंद्र सरकार भारतिय रेल्वे को आधुनिक बनाने के लिए रेल्वे इंफ्रास्टेक्टर को आधुनिक बनाने के लिए रिकॉर्ड इंवेस्ट्मन कर रही है आज भारत में भारतिय रेल्वे के काया कल्प का राष्ट्र व्याब्य अभ्यान चल रहा है आज बंदे भारत तेजस हमसपर जैसी आधुनिक ट्रेने देश में बन रही है आज विष्टा डोम कोचेज रेल्वे यात्रियों को नए अनुभव करा रहे हैं आज सुरक्षीत आधुनिक कोचेज की संख्या में रिकॉर्ड बुर्द्धी हो रही है आज रेल्वे स्टेशन को भी एरपोर्ड की तरह विक्षित किया जा रहा है न्यू जल्पाई गुड स्टेशन भी इसी लिस्ट में शामिल है आज रेल्वे लाइनों का दोहरी करण रेल्वे लाइनों का बिजली करण जिस रप्तार से हो रहा है वो पहले कभी नहीं हुआ देश में जो इस्टरन और वेस्टरन डेडिकेटेट फ्रेट कुरिडोर बन रहे हैं वो लोजिसिक्स सेक्टर में क्रांतिकारी बड़लाव लाने वाले हैं सुरक्षा हो स्वच्छता हो सामर्थ हो सामंजश्य हो समय की पाबंदी हो सहूलियत हो भार्टियर रेल्वे आज एक नई पहचान बनाने की हम सब की कोशिस रंग ला रही हैं बीते आठ वर्षों में भार्टियर रेल्वे ने आधुनिक्ता की निव पर काम किया है अब आने अनल आए आठ वर्ष में हम भारतिय भारतिय रेलवे को आधुनिकता की नई आत्रा पर निकलते हुए देखेंगे भारत जैसे युवा देश के लिए भारतिय रेलवी युवा अवतार लेने जा रहा है और इसमें निस्चित तोर पर चार सो पच्चतर से जादा वंदे भारत ट्रेनों की बड़ी भूमिका हो दी साथियों आजादी के बात के साथ दसकों में बीस हजार रूट किलोमेटर रेल लाइन का बिज़िकर्ण हुआ वही 2014 में हमारी सरकार बनने के बार बिते साथ आठ वर्षों वहीं 32,000 रूट किलोमेटर से जादा रेल लाइन का बिज़िकर्ण हो चुका है यह है देश के काम करने की रप्तार रेलवे के आदुनी करण की रप्तार और इस रप्तार को तेज करने के लिए अब भारत में दुनिया के सबसे शक्तिशाली के बिज़िके रेल इंजीनों का भी तेजी से निर्मान हो रहा है साथ क्यों आज के भारत की स्पीड और स्केल का एक और प्रमाण हमारा मेट्रो रेल सिस्टिम है कोलकता के लोग जानते हैं कि दसकों से मेट्रो रेल पब्लिक ट्रांस्पोर्ड का कितना बहतरीन माध्यम रही है 2014 से पहले तक देश में कूल मेट्रो नेट्वर्प 250 किलोमेटर से भी कम था और इसमें भी सबसे बड़ी हिस्सेदारी दिल्ली NCR की ही थी केंद्र सरकार ने इस स्थिति को भी बदलता है उसको बदलने का पुरा प्रयास किया है और बहुत तेजी से बढ़ला है बीते आठ वर्षों बें हमने मेट्रो का दो दर्जन से अधीक शहरों तक विस्तार किया है आज देश के अलग-अलग शहरों में लगबग 800 किलोमेटर ट्रेक पन मेट्रो चल रही है एक हजार किलोमेटर के नए मेट्रो रूट पर तेजी से काम चल रहा है जोका बिविडी माग मेट्रो परियोजना इसी संकल्प का हिस्सा है साथियो पिछली सदी के भारत की दो और बड़ी चुनोतियां रही हैं जिनोंने देश के विकास पर बहुत नकारात्मक असर राला है एक चुनोति रही इन्फ्रास्रेक्टर के कारियों में विबिन एज आपसी तालमेल का जीरो होना इसका नतीज़ यह हुआ कि सरकार के एक विवाग को पता ही नहीं होता था कि दूसरा विवाग कहां नया काम सुरू करने वाला है इसका खामिया जा देश के इमानदार taxpayer को उठाना पड़ता था देश का इमानदार taxpayer हमेशा से सरकारी पैसे की बरबादी से परियोजनाओं में देरी से बस्ठाचार से नफ़त करता है जब वो देखता है कि उसकी गाड़ी कमाय से दिये हुए टैक्ट से गरीब का नहीं बलकि किसी ब्रस्ताचारी का भला हो रहा है तो उसका खिन्ड होना स्वाभावीक है पैसे की इसी बरबादी को रोकने के लिए विभागों में, सरकारों में, तानमेल को बढ़ाने के लिए PM गतिशक्ती National Master Plan लागू किया गया है अब चाहे विबिन्द राज्य सरकारे हो, अलग-अलग सरकारी विभाग हो कंस्ट्रक्शन से जुड़ी एजन्सियां हो, या इंडस्ट्री के लोग हो सब एक ही प्लेटफॉर्म पर आ रहे हैं PM गतिशक्ती देश में ट्रांस्पोर्ट के अलग-अलग माध्योमों को जोड़ने मल्ति मोडल कनेक्टिविटी के काम को भी गतिदे रहा है आज देश में रिकॉर्ड तेजी से हाइवे बन रहे हैं एरपोर्ट बन रहे हैं वाटरवे बन रहे हैं नए पोर्ट बन रहे हैं हाइवे बहतर तरीके से रेलवे स्टेशनों से कनेक्ट हो रेलवे स्टेशन एरपोर्ट से कनेक्टिविट हो लोगों को ट्रांस्पोर्टेशन के दोरान सिमलेस कनेक्टिविटी भी मिले साथियों 21 सदी में तेजी से आगे बढ़ने के लिए हमें देश के सामर्थ का सही इस्तेमाल करना होगा मैं देश के लोगों को वाटर वेज का हुदान भी देना चाहता एक समय था जब भारत में व्यापार, कारोबार और टूरिजम के लिए वाटर वेज का बड़े पहमाले पर इस्तमाल होता था इसलिए कितने ही शहर नदियों के किनारे बसे नदियों के किनारे इतना उद्धों की विकास हुआ लेकिन इस सामर्त को पहले सेक्ड़ों वर्सों की गुलामी और प्रियाजादी के बाद की सरकारी उदाजिंता ने तबाह कर दिया अब भारत अपनी इस जल शक्ति को बढ़ाने पर काम कर रहा है देश में सौ से जादा वाटर बेश और विक्सित किये जा रहे है भारत की नदियों में आदुनिक क्रूज चले व्यापार भी हो तूरिजन भी हो इस दिशा में हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं केंद्र सरकार ने बंगला देश सरकार के सहयोग से गंगा और बंबपुत्र नदियों के बीच बॉटरवे लिंग स्थापित करने पर भी काम किया है मैं आज देश के लोगों को इससे जुड़ी भी एक जानकारी देना चाहता हूँ 13 जनवरी 2023 को काशी से वाराणसी से एक कुरूज जा रहा है जो 32 किलोमेटर लंबे बॉटरवे से होते हुए बंगलादेश से होते हुए डिवरुगर तक पहुंचेगा ये पूरे विश्व में अपनी तरह का अभुत्रव कुरूज होगा ये भारत में बढ़ते कुरूज टूरिजम का भी प्रतिविम बनेगा मैं पस्चिम बंगाल के लोगों से भी आगर करूँगा कि इसका जरूर लाब उठाए वैसे आज मैं और बात के लिए विशेश तोर पर बंगाल के लोगों को नमन करना चाहता हूँ बंगाल के लोगों में देश की मिट्टी के प्रति जो प्रेम रहा है उसका तो मैं हमेशा कायल रहा हूँ देश के विबिन हिस्सों को जानने के लिए देश के विबिन हिस्सों में ब्रमण के लिए बंगाल के लोगों में जो उत्सा होता है वो अध्वूत होता है बहुत से लोग पहला मोका मिलते ही किसी और देश में गुमने निकल जाते हैं लेकिन बंगाल के लोग हमेशा अपने देश को प्रात्विक्ता देते हैं बंगाल के लोग परियटन में भी नेशन फर्स की भावना को लेकर चलते हैं और आज जब देश में कनेक्टिविटी बढ़ रही है रेलवे, हाइवे, आईवे, वाटरवे, आधुनिक हो रहे हैं तो इससे इज़ अब ट्राइवेल भी उतना ही बढ़ रहा है इसका बड़ा बंगाल के लोगों को भी मिल रहा है साथियों गुर्देव टेगोर्द्वार रचीत प्रसिद्ध पंक्तियां है ओ ओमार देशेर माटी तुमार पौरे ठेकाई माथा यानि हे मेरे देश की माटी मैं तुमारे आगे अपना सर जुकाता हूँ आज हाजी के इस अम्रित काल में मात्तु भूमी को सरवपरी रखते हुए हमें मिलकर काम करना है आज पूरी दुनिया भारत को बहुत बरोसे देख रही है इस बरोसे को बनाए रखने के लिए हर भारतिये को पूरी शक्ति लगा देनी है हमें हर दिन का उप्योग रास्त निर्मान में करना है हर पल का उप्योग रास्त निर्मान में करना है देज सेवा के कारियों में हमें रुकना नहीं है इनी सब्दों के साथ मैं इनेक परियोजनाओं के लिए बंगाल को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं फिर एक बार आपका अभिवादन करता हूं और म